रूसी हमले के बाद युक्रेन में तबाही का मंसर देखा जा रहा है। कई ऐसी तस्वीरे भी सामने आ रही हैं जो बेहद भयावे हैं। इस बीच युक्रेन से लोग भारी संख्या में पलायन भी कर रहे हैं। नई सेटलाइट तस्वीरों में देखा जा रहा है कि हजारू की संख्या में लोग युक्रेन छोड़ रहे हैं। रोमानिया युक्रेन की सीमा के पास कारों और ट्रकों का कई किलोमेटर लंबा सडक जाम देखने को मिला है। युक्रेन की राजधानी की उपर रूसी मिसाइल हमले के बाद लोग देश छोड़ कर पड़ोसी देशों में भागने की कोशिश कर रहे हैं। अमेरिकी स्पेस एजनसी मैटसा टेकनोलोजीज द्वारा साजह किये गए हाई रेसलूशन तस्वीरों के अनुसार शुक्रवार को साईरेट सीमा के पास इस तरह की गतिविदियां रेकॉर्ड की गई। राजधानी की उपर मिसाइल हमलों के पीच युक्रेणी नागरिकों ने शुकरवार को पॉलेंड, रोमानिया, हंगरी इसलोव वाक्या में बड़ी संख्या में खुसपैट की। इस इलाके में बड़ी संख्या में लोगों को सीमा पर घंटो इंतजार करते हुए भी देखा गया। मौका पर चड़ने के लिए इंतजार कर रही थी। इसाकिया, मोलदोवा और काला सागर के बीच का एक शहर है। गुरुवार को युक्रेणी से कम से कम 29,000 लोगों ने पॉलेंड में प्रविश किया।